नमस्कार, Trade Saini Ji YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल पर लगातार भारतीय शेयर बाजार के बारे में एजुकेशनल वीडियोज उपलब्ध करवाए जाते हैं। एक छोटा सा वीडियो जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि Angel One पर आपका डीमेट अकाउंट है और आपने रेफर एंड अर्न का यूज करते हुए आपको कोई गिफ्ट वाउचर मिला है, मतलब जिसमें आपको कुछ बैलेंस मिला है। अब उस बैलेंस को नए लोग हैं वो चाह रहे हैं कि इसको बैंक में कैसे डालें या फिर इसका जो वाउचर है उसको रिडीम कैसे करें। तो मैं आपको सबसे पहले बता देता हूं दोस्तों, अगर आपने भी कोई जो लिंक जो है इसका रेफ़र किया, उसके बाद आपको कोई वाउचर कार्ड प्राप्त हुआ है, तो उसका जो भी बैलेंस आपको मिलता है वो आप अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं। केवल आप ऑनलाइन जो शॉपिंग ऐप होते हैं जैसे फ्लिपकार्ट, अमेजन, उस पर उस कार्ड को रिडीम कर सकते हैं और वहाँ पर ही उस बैलेंस को ऐड करके वहाँ से ऑनलाइन उस बैलेंस की कुछ ख़रीदारी कर सकते हैं। तो ये तो हो गई बेसिक इन्फॉर्मेशन। अब ये भाई कार्ड जो आपको मिलता है उसको आप रिडीम कैसे करें, अमेजन या फ्लिपकार्ट पर आप अपने कार्ड को रिडीम कैसे करें और ये बैलेंस वहाँ के फंड में कैसे, बैलेंस में कैसे ऐड करें, तो इसके लिए मैं बताता हूँ। देखिए यहाँ पर जो आपका अर्न एंड रेफर वाला ऑप्शन आता है उस पर ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करके आप आ जाते हैं तो नीचे आपको लिखा मिल जाता है, ये देखिए यहाँ से रेफरल रिवार्ड्स। तो रेफरल रिवार्ड्स भी है, यहाँ पर मुझे एक रिवार्ड अभी प्राप्त हुआ है, मैंने किसी दोस्त को यहाँ पर ये भेजा था और ये सात सौ पचास रुपये का वाउचर मिला है। तो ये इस पर डायरेक्ट आप यहाँ पर आकर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है व्यू रिवार्ड, इस पर आप क्लिक कर देंगे और यहाँ पर नीचे लिखा आ गया है रिडीम नाउ, इस पर क्लिक कर देंगे। तो रिडीम नाउ पर हम क्लिक करते हैं। जैसे ही रिडीम नाउ पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा आ गया डिजिटल कार्ड्स। जी ये डिजिटल कार्ड्स है, इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही डिजिटल कार्ड्स पर हम क्लिक करेंगे हमारे सामने बहुत प्रकार के कार्ड्स खुल जाते हैं और इस तरीके के ऑप्शन आते हैं। अब यहाँ पर करना क्या है, सबसे इजी तरीका मैं बताता हूँ। आप जो है अमेजन तो यूज करते ही होंगे ऑनलाइन परचेजिंग के लिए, कुछ भी ख़रीदारी के लिए, तो अमेजन पर आप अपना कार्ड रिडीम कैसे करेंगे ये सिखाता हूँ। देखिए ये जो ऊपरी ऊपर ऑप्शन है अमेजन ई गिफ्ट कार्ड, ठीक है, इस पर आप क्लिक कर देंगे। आपके पास जो वाउचर है ना, आपका वाउचर दस रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये तक का होगा, तो यहाँ से इजीली रिडीम हो जाएगा।
तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे एग्रीमेंट फॉर्म खुलेगा, तो इस पर नीचे लिखा है चेकआउट पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही चेकआउट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अमाउंट आपसे मांगा जा रहा है, आपका कार्ड जितने रुपए का है उतना ही अमाउंट आप यहाँ पर डालेंगे। तो मेरा अमाउंट है सात सौ पचास रुपये। मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और चेकआउट कर देता हूँ। अब यहाँ से आपकी बेसिक डिटेल्स मांगी जा रही है, आपका नाम और मोबाइल नंबर। तो मोबाइल नंबर और नाम डालने के बाद मैं नीचे इस पर प्लेस ऑर्डर पर क्लिक करूँगा। तो ये मैं करता हूँ, करना पड़ेगा, फॉर्म को पूरा फिल करना है। तो इसके लिए नीचे जाएंगे स्क्रॉल करते हुए, नीचे देखिए आपसे ये डिटेल मांग रहा है एंटर वाउचर कोड। अब ये एंटर वाउचर कोड हमें कहाँ से मिलेगा दोस्तों? ये एंटर वाउचर कोड जो है इसको लेने के लिए हम चले जाएंगे कहाँ पर, अपना जो एक ईमेल आया होगा जहाँ आपका डीमेट अकाउंट है, जिस ही, जिस मेल से उसी मेल पर आपको एक ईमेल आया होगा Angel One से, उसमें आपको ये कोड मिल जाएगा। इसके अलावा आपको मोबाइल पर मैसेज भी आता है जिसमें वाउचर कोड आपका रहता है। चलिए मैंने मैसेज मेरा डिलीट हो गया है मोबाइल से, तो मैं क्या करता हूँ, अब मेरी जो ईमेल है वहाँ से ये कोड ले लेता हूँ। ये देखिए जो ईमेल मैंने खोला है तो यहाँ पर ये मेरे पास इस तरीके की ये ईमेल खुल जाती है। अब इसमें ये जो कोड कहाँ पर होता है, ये देखिए ये लिखा हुआ है वाउचर कोड। इस कोड को हम कॉपी करेंगे और उसके बाद वहाँ से रिडीम करेंगे। तो वाउचर को मैं कॉपी कर लेता हूँ और वहाँ ले जाकर पेस्ट करता हूँ। अब यहाँ पर नीचे ये जो है I agree वाले टर्म्स को क्लिक कर देंगे, टिक करेंगे और इस पर अप्लाई पर क्लिक। ये देखिए पूरी डिटेल्स भरने के बाद हमारे पास में इस तरीके से ये फॉर्म आ जाता है, payment success, order place successfully. ठीक है, अब हमारे मोबाइल नंबर हैं जो जिन पे एक ई कार्ड का जो है ये मैसेज आएगा और उसमें एक कोड नंबर होंगे, वो हमारे को आगे जो है बैलेंस रिडीम करने में काम आएंगे। ये देखिए यहाँ पर ये मैसेज आ चुका है और इसको हम मैसेज में से ये देखिए रेफ़र आईडी जो है इसके नीचे लिखा हुआ है गिफ्ट कार्ड कोड। ठीक है, इसको हम करेंगे कॉपी यहाँ से। गिफ्ट कोड को कॉपी करने के बाद आपका अमेजन का जो ऐप है उसको अपन ओपन कर लेंगे और यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए ये जो अमेजन पे लिखा हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ हाईलाइट करके, ये अमेजन पे लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है गिफ्ट कार्ड, तो इस गिफ्ट कार्ड पर क्लिक कर देंगे। अब गिफ्ट कार्ड पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक और ऑप्शन आ गया ऐड गिफ्ट कार्ड। ठीक है, तो इस पर हम क्लिक करेंगे।
और यहाँ पर जो है हमारे कोड जो है इंटर कर देंगे। ये देखिए कोड इंटर हो गया है और उसके बाद में यहाँ पर add gift card to balance कर देंगे। ये देखिए, और ये देखिए यहाँ पर लिखा आ गया है गिफ्ट कार्ड एडेड सक्सेसफुली। ये बैलेंस जो है सात सौ पचास रुपये यहाँ पर अमाउंट दिखाने लग गया है। तो इस तरीके से ये आप अपना जो कार्ड है उसे रिडीम कर सकते हैं और इस बैलेंस से अब ऑनलाइन ख़रीदारी कर सकेंगे।